दोस्तों आज हम मेंढ़क से जुड़ी सारी जानकारी आपको देने वाले हैं, जैसे नर मेंढ़क की आवाज़ तीव्र क्यों होती है, मेंढ़क को दिवाचर प्राणी क्यों कहते हैं, मेंढ़क को जल स्थलचर प्राणी क्यों कहते हैं, मेंढ़क की त्वचा चिकनी क्यों होती है, मेंढ़क को स्वजाति भक्षी प्राणी क्यों कहते हैं, मेंढ़क को गर्दन क्यों नहीं होता है, मेंढ़क का शरीर नावरूपी क्यों होता है, मेंढ़क की पिछली भुजाओं की उंगलियों के बीच पादजाल क्यों होता है, मेंढ़क के नेत्र के ऊपर उभरे क्यों रहते हैं, मेंढ़क को ब्रह्मकर्ण क्यों कहते हैं, मेंढ़क के मुंह की फार इतनी चौड़ी क्यों होती है, मेंढ़क का हृदय मरने के बाद भी काफ़ी देर तक धड़कता रहता है, ऐसा क्यों होता है, मेंढ़क पानी में काफ़ी देर तक बिना सांस लिए रह सकता है, ऐसा क्यों होता है। तो इन सारे सवाल के जवाब हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो नंबर वन पे आता है नर मेंढ़क की आवाज़ तीव्र क्यों होती है। तो तो इसका आंसर होगा मेंढकों में टरटराहट वास्तव में मैराथन की पुकार होती है। नर मेंढ़क में सिर के ऊपर अर्धतल पर त्वचा में एक जोड़ा वाक्कोश होता है। वाक तंतु द्वारा उत्पन्न ध्वनि वाक्कोशों में गूंजने से यह आवाज़ नर मेंढ़क में बहुत तेज हो जाती है। यही कारण है कि नर मेंढ़क की आवाज़ तीव्र होती है।
नंबर टू, मेंढ़क को दिवाचर प्राणी क्यों कहते हैं? तो इसका जवाब होगा क्योंकि मेंढ़क केवल दिन के समय ही शिकार की खोज में निकलता है, इसीलिए मेंढ़क को दिवाचर प्राणी कहते हैं। नंबर थ्री, मेंढ़क को जल स्थलचर प्राणी क्यों कहते हैं? तो इसका जवाब होगा मेंढ़क सुगंधि पूर्वक जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकता है, इसीलिए इसे जल स्थल प्राणी कहते हैं। नंबर फोर, मेंढ़क की त्वचा चिकनी क्यों होती है? तो इसका जवाब होगा क्योंकि इसकी त्वचा में एक प्रकार का चिकना लसीला पदार्थ म्यूकस पाया जाता है, जिसके कारण इसकी त्वचा चिकनी होती है। नंबर फाइव, मेंढ़क को स्वजाति भक्षी प्राणी क्यों कहते हैं? तो इसका जवाब होगा आहार की कमी में मेंढ़क छोटे छोटे मेंढकों का भी भक्षण निसंकोच कर लेता है, यही कारण है कि मेंढ़क को स्वभक्षी प्राणी भी कहते हैं। नंबर सिक्स, मेंढ़क को गर्दन क्यों नहीं होता है? तो इसका जवाब होगा चूंकि तैरने या उछलते समय झटका लगने की संभावना से बचाव के कारण मेंढ़क को गर्दन नहीं होता है। नंबर सेवन, मेंढ़क का शरीर नावरूपी क्यों होता है? तो सिर चपटा, प्रोथ, तिकोनी, नोकेदार पानी की धारा को काटने में सहायक होती है। मेंढ़क को सरलतापूर्वक तैरने एवं उपयोग होने के कारण उसका शरीर नाव रूपी होता है। नंबर एट, मेंढ़क की पिछली भुजाओं की उंगलियां के बीच पादजाल क्यों होता है? तो इसका जवाब होगा मेंढ़क की पिछली झिल्लीदार भुजाओं जल में तैरते समय पतवार का कार्य करती है, यही कारण है कि उसकी पिछली भुजाओं की उंगलियों के बीच पादजाल होता है। नंबर नाइन, मेंढ़क के नेत्र सिर के ऊपर उभरे क्यों होते हैं? इसका आंसर होगा गर्दन के अभाव में उभरे पार्श्व नेत्र चारों ओर से देखने में सहायक होते हैं। यही कारण है कि मेंढ़क के नेत्र सिर के ऊपर उभरे रहते हैं। नंबर टेन, मेंढ़क का हृदय मरने के बाद भी काफी देर तक धड़कता रहता है, ऐसा क्यों होता है? जिसका जवाब होगा मेंढ़क का हृदय अनैच्छिक पेशियों से निर्मित होता है, जिसका मस्तिष्क से कोई संबंध नहीं होता है। ये पेशियां स्वतः ही गति करती रहती है, जिसके कारण मेंढ़क के मरने के बाद भी हृदय काफी देर तक धड़कता रहता है। नंबर इलेवन पे आता है, मेंढ़क पानी में काफी देर तक बिना सांस लिए कैसे रह सकता है? जिसका जवाब होगा चूंकि मेंढ़क में श्वसन क्रिया त्वचा द्वारा होती है, जिसमें जल या नमी होना आवश्यक होता है, अतः मेंढ़क को पानी के भीतर फेफड़े से सांस लेने की आवश्यकता नहीं होती है और वह त्वचा से ही सांस लेती है, जिसके कारण वह बिना सांस लिए पानी में रह सकता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। हम इसी तरह के वीडियोस लाते रहते हैं और इस जानकारी देते रहते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।